आजकर के जमाने हैं, पेरेंस अपने बच्चों को 24-7 आवर्स जॉब के वज़े से फुल टाइम नहीं दे पाता है, इसलिए वो एक कोई भी मेड हायर करते हैं, और मेड पेरेंस और चाइल के पीछ मिस्कम्यूनिकेट करके, बच्चे का ख्याल अच्छे से नहीं भी रख सक करते हैं, इसलिए इस प्रॉब्लम को ओवर कम करने के लिए हम्रों की क्रेडल लिजान की, ये क्रेडल बेबी के बेसिकली दो एक्टिविटीज को सेंस करते हैं, पहला है क्राइन और दूसरा है वेटनेस, अगर बेबी किसी वी वज़े से रो रहा होगा, तो ये क्रेडल और अगर बेबी किसी वी वज़े से अगर वेट होगा, तो ये पैरेट्स को मेसेज भेज़ देगा, जब ग्रेडल चाइड मोड में रहेगा, तो ये आउटमेटिकली सब काम करेगा, बच्चे को किसी भी तरीके का दिक्कत होगा, ये सब कुछ ग्रेडल हैंडल करेगा, अभी हम लोग यहाँ पे एक बेबी क्राइन साउंड इफेक्ट डालेंगे और उसके बाद यह क्रेडल आटमेटिकली स्विंग लिए क्रेडल के स्विंग को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे एक रेगुलेटर भी हम लोग लगाये हैं अगर उसका जूला किसी में वज़े से अगर धीग गया तो जैसे कि अगर भूलोग यहाँ पर थोड़ा क्रेडल अभी क्यूंकि चाइड मोड में है और सब कुछ आटमेटिक है तो इसमें वेटनेस अलर्ट आया और फोन में मैसेज भी आगे पैरेंट्स को चला गया इस क्रेडल के आज पस अगर हम लोग कोई पी अन्वांटेड धुआ या फायर अगर अभी प्रोवाइट करेंगे तो यह आटमेटिकली उसको सेंस करके पैरेंट्स को अलर्ट लेज देगा अब हम लोगों ने इस क्रेडल के बारे में जो देखा वो इसका पहला मोड है जो की चाइड मोड है अब हम लोग इस क्रेडल को पैरेंट्स मोड में स्विच करेंगे और उसके बाद देखेंगे यह कैसे वर्क करता है तो यहां पे जो मोड चिनिंग मोड है तो हम यह प्र करने के बाद यह आटमेटिकली पिचाइड नोट से फेंड मोड जा रही है तो इसको करने के बाद पैरेंट्स इसको अपने मुवाइल पोन से भी हैंडल कर सकते हैं और उसके अपने करने के लिए हम कोमेंट दे रही है करने के लिए लग जाएगा तो शविंग श्टार्ट हो जरी तो अब यह अगया करने के लिए हम लोग इसमेशी रही है है आगया तो शप्राश्ट भी हो गया